माँ जी
हम्म।
एक बात तो है, बाहर लेटने का मज़ा ही कुछ और है। अब तो पता नहीं क्या हुआ है, सब लोग अंदर घुस घुस के लेट जाते हैं, लेकिन देखो बाहर लेटो कितना अच्छा लगता है। मुझे तो सच में जब मैं बाहर लेटती हूँ बड़ा सुकून मिलता है।
और क्या, बाहर लेटो, प्राकृतिक हवा मिलती है, देसी वातावरण मिलता है। अब तो सब डुप्लीकेट चल गया है, लोकल पोकल। उनने कहा कि लाइट, पंखा, कूलर, एसी, इसी से तो बीमारियाँ होती हैं। पहले के लोग ऐसे ही आसमान के नीचे सोते थे और बढ़िया देसी हवा खाते थे और देखो कितने अच्छे रहते थे, सौ साल से ऊपर से, सौ साल से ज़्यादा जीते थे। देसी खाना, देसी पहनना, देसी रहना। अब तो सब आर्टिफिशियल है, आर्टिफिशियल खाना, पहनना, रहना, हवा, पानी, सब वैसा ही है, वैसे ही ज़िंदगी है। ज़िंदगी का भी कोई भरोसा नहीं है।
माँ जी सच में पहले लोग सौ साल से ऊपर जीते थे?
और क्या, पहले लोग अच्छा खाते पहनते थे, मजबूत खाना खाते थे तो तो जिएंगे ही, घी दूध भर भर के खाते थे। अब तो लोग चाय और कॉफ़ी को ही समझते हैं घी दूध, इसमें कहीं ताकत होती है?
माँ जी एक बात बताइए, पहले भी मच्छर हुआ करते थे?
नहीं, मच्छर तो अभी से हुए हैं जब से तुम पैदा हुई हो।
क्या हुआ दीदी, आप क्यों हंस रही हैं? बड़ी हंसी आ रही है आपको।
अब तुम बात ही ऐसी पूछ रही हो तो हंसी तो आएगी।
अरे पगली, मच्छर
अभी से क्यों, वो तो पता नहीं कब से होंगे।
अच्छा तो ये बताइए, आप मच्छर काटते हैं तो कोई पंखा चला लेता है, कूलर, एसी में सोता है और अलाउट लगा लेता है, बहुत सारे ऑप्शन हैं अब तो मच्छर भगाने के। माँ जी पहले लोग कैसे मच्छर भगाते थे, क्या करते थे?
लो कर लो बात, फिर से आ गई वही लट पलट के। ऐसी कौन सी चीज़ थी पहले जो नहीं थी? सब कुछ था। जो पुराना था अब वही नए फैशन पे आ रहा है, ठीक है। अब तुम्हारी ये अगरबत्ती है, अलाउट है, फलाना ढिमकाना दहमाना, जो जो हो भगवान जाने, हमें तो नाम भी नहीं पता है। पहले पता है लोग क्या करते थे? कंडे की आग बनाते थे, उसमें भूसा डाल देते थे, ठीक है ना। कंडे को दबा दिया, भूसा डाल दिया, उससे ये तुम्हारे अलाउट फलाउट सब फेल। इतना इतना धुआं निकले, इतना धुआं निकले कि मच्छरों की दूर दूर तक आहट तक नहीं मिलती थी, समझी। और क्या है ये नीम की पत्ती, नीम तोड़ लो और उसी में रख दो, फिर देखो आहा, वो भी शुद्ध। अब ये आजकल केमिकल से बन बन के आते हैं, अपन को नुकसान, बच्चों को नुकसान, यही से तो बीमारियां बढ़ती हैं। गांव में रहो, शुद्ध खाओ, शुद्ध पहनो, शुद्ध बोलो, शुद्ध हवा, एकदम से मस्त रहो। देखो क्या खूबसूरती बनती। डुप्लीकेट खूबसूरती लिए लोग घूम रहे हैं, कहीं ये लगा रहे, कहीं वो लगा रहे, कहीं पार्लर जा रहे, कहीं कहीं जा रहे।
मम्मी नहीं दिखाई दे रही, पता नहीं कहाँ है, इतनी देर से ढूंढते फिर रहे हैं। भाभी, मम्मी कहाँ है? दिख नहीं रही है, इतनी रात में कहाँ चली गई?
दीदी आप बुला रही थी हमको, बताइए।
हाँ भाभी, मम्मी को पूछ रहे हैं, मम्मी दिखाई नहीं दे रही है, कहाँ है वो?
बाहर लेटी हैं चौकटे में।
हैं, बाहर लेटी है? ये पागल वागल तो नहीं हो गई है? आजकल बाहर कौन सोता है?
अरे छोटी दीदी बड़ी दीदी भी लेटी है ना उधर ही। बड़ी दीदी कह रही थी मुझे बाहर लेटना अच्छा लगता है, इसलिए माँ जी भी वहीं पे लेटी हैं। कह रही हैं चलो ठीक है, तुम लोग लेट रहे हो तो मैं भी लेट जाती हूँ।
अच्छा तो ठीक है फिर, आप जाओ, आप भी सो जाओ, मैं जाती हूँ, मैं भी बाहर लेटूंगी।
ठीक है। हाँ, हम भी बहुत देर से बैठे बैठे थक गए थे, अब हम भी लेट गए।
चलो रात बहुत हो गई, अब सो जाओ।
हैं? हे भगवान, छोटी को तो देखिए माँ जी लेटते सो गई।
और क्या, कुंभकर्ण है, देर लगती है उसे सोने में, पटे से सो जाती है।
इधर तो बहुत लोग सो रहे हैं, मैं कहाँ सोऊंगी? मेरी खटिया नहीं डाली।
हैं? तुम कहाँ इधर घूम रही हो? जाओ अंदर सो जाओ।
नहीं, मुझे भी यहाँ सोना है, बाहर ही सोना है मुझे। सब लोग यहीं पे सो रहे हैं तो मैं भी यहीं पे सोऊंगी।
कोई सब लोग नहीं सो रहे हैं, ठीक है, जाओ दादी के पास सो जाओ।
अगर थोड़ा बहुत देर लेटना है तो आप मेरे साथ लेट सकती हो दीदी, आइए लेट जाइए।
नहीं, आप खटिया खाली कर दो, मैं अकेले लेटूंगी, आप छोटी भाभी के साथ लेट जाइए।
जाओ अंदर लेटो दादी के पास, ठीक है ना। यहाँ मच्छर खा जाएंगे पूरी रात, उठा ले जाएंगे नदिया के तीर में जाके लेटाएंगे तुम्हें और कहेंगे लो अभी यहीं पे झूला झूलो।
सब लोगों ने अपने अपने लिए खटिया डाल ली, क्या बढ़िया सो रहे हैं। मेरे लिए खटिया भी नहीं डाली है। मुझे नहीं लेटना ना दादी के पास ना किसी के पास, मैं लेटूंगी तो यहीं लेटूंगी।
लेटना है तो किसी के भी साथ लेट जाओ, हमारे साथ लेटना हमारे साथ, भाभी लोगों के साथ, भाभी लोगों के साथ लेट जाओ, ठीक है ना। रात बहुत हो गई, ज़्यादा ड्रामा मत करो। थोड़ी देर लेटोगी और थोड़ी देर बाद काटेंगे मच्छर तो अंदर भागोगी, बस यही करोगी।
परवतिया, ओ परवतिया सो गई क्या? अरे उठना, उठ, मेरे ऊपर आफत आ पड़ी है, उठना परवतिया।
अरे क्या हुआ चाची, इतनी रात में और रो क्यों रही हैं? क्या हो गया बताइए।
अरे परबतिया, तेरा कोई घर खाली उधर मुझे छुपा दे, वरना मेरी बहू बहुत मारेगी। इतना मारा है, डंडो डंडो बेलन बेलन झाड़ू झाड़ू, बहुत मारा मेरी बहू ने, बहुत मारा, मेरी कालो देल दी।
एक मिनट रुकिए रुकिए दादी रुकिए, आइए इधर बैठिए। अब बताइए चाची क्या हुआ, क्यों मारा बहू ने आपको? हुँ? ऐसा क्या कर दिया आपने जो आपको बहू ने मारा?
अरे कुछ नहीं परबतिया, मेरा सर बहुत दर्द हो रहा था, दो दिन से चाय नहीं मिली थी, नहीं देती है बहू चाय, तो मैंने बोला बेटा थोड़ा मुझे ना एक कप दे तो आधा कप चाय दे दे बेटा, नहीं तो चाय पत्ती या दूध दे दे, मैं बना लूँगी बेटा। अरे ऐसा बेलन फेंक के मारा, मेरे रोटी बना रही थी, कह रही है तेरा बाप तक जाता है यहाँ चाय पत्ती दूध, तेरा बाप ऐसा तेरा बाप ऐसा, मुझे तो पता नहीं, मेरा तो बाप ही नहीं है, चला गया मर के। तो बता, एक आधा कप दूध के लिए तरसती हूँ, नहीं दिया, बाहर बेलन झाड़ू कुचर के रख दिया। अरे छोट भाई तो तेरे पास आई, मैंने कहा तू बचा लेगी मुझे बेटा।
दादी हम लेके आते हैं आपके लिए चाय, रोइए मत, शांत हो जाइए।
बेटा रहने दे, नहीं पीनी चाय, हम छोड़ देंगे चाय वाय सब त्याग कर देंगे, हमको ऐसी चाय नहीं पीनी है जिस जिसमें हम मार भी खाएं और हमारी कोई बाप तक भी जाए। नहीं पिएंगे चाहे सर दर्द कितना भी हो, चाहे मर जाए, नहीं पिएंगे चाय। क्यों नहीं दादी चाय पिएंगी, बिल्कुल पिएंगी। भाभी बना के ला रही है चाय, नहीं तो हम लेके आ रहे हैं चाय। आपको चाय पीनी है ना तो हमारे घर से आके पीजिए चाय, हमारी भाभी आपको चाय पिलाएंगी। आप बिल्कुल मत रोइए, बिल्कुल मत मत परेशान होइए आप, ठीक है ना। उसको ना तो मैं अच्छा सा सबक सिखा दूंगी अगर मिल गई कहीं पे भी। बड़ी आई दादी की दौलत पे मालकी दिख मालकी करती है, ऐसी करती है और दादी को चाय पीने से मना करती है, बैल बुद्धि कहीं की। अरे बेटा छोड़ना, क्या करना है, उसके जैसा नहीं बनना है, वो तो अपने कर्म बना रही है। क्यों री बुढ़िया, तू इधर आके बैठी है, हैं? क्या क्या बोलेगी, झूठ है? मैं तेरे पीछे पीछे आई हूँ, ठीक है ना। ये ना तेरे सुबह आके ना दूसरों को मत दिखा, इन पे नहीं आने वाली मैं। और तू आखिरकार यहाँ पे क्या साबित करने आई है? ये लोग तुझे बचा लेंगी या रोक लेंगी बता? तुझे यहाँ नौटंकी बघारने आ गई है, तुझे शर्म भी नहीं आई इतनी रात को भग के चली आई हैं? तेरी हिम्मत कैसे पड़ी मेरे थप्पड़ मारने की? तू होती कौन है मुझे मारने वाली? रुक।
ए होश में, समझी ना? अगर मेरी ननद के हाथ लगा दिया ना तो हाथ तोड़ के हाथ में दे दूंगी, बदतमीज कहीं की। तेरी हिम्मत कैसे हुई है दादी को मारने की? वैसे ही दीदी की हिम्मत हुई तुझे मारने की। बेतमीज बेहया औरत, बेवकूफ। लगा जरा हाथ देखूं। ये अपने हाथ ना अपने पास रख, समझी ना, वरना।
जानती तो भाई खाने और सब चीज़ से रहित कर देंगे, इतना याद रखना।
बहुत मार रही थी ना मुझे, हाथ तो उठा ही लिया था, हाथ लगा के तो देखती, फिर बताती तुझे मेरी भाभी। देख मेरे घर में तीन तीन भाभियां हैं, तेरी जैसी नाकारी और निकम्मी नहीं है, समझी ना, जो अपनी सास को मारती है। मेरे घर में ना सास की ही हुकूमत चलती है, तेरी तो एक ही सास है, यहाँ तो दो दो हैं, मेरी दादी मेरी माँ। तुझे एक नहीं संभाली जाती है, ऐसे कोई अपनी सास को बोलता है या कोई मारता है? मैं एक बार बोलूंगी, तू घर चल रही है बुढ़िया या नहीं, या यही मेरी बेइज्जती करवाएगी, तमाशा करेगी? बता, आने दे तेरे बेटे को, फिर बताती हूँ, फिर कहाँ भाग के जाएगी हैं?
सुन मेरी बात बहू, ज़्यादा ना चढ़ चढ़ के मत बोल, ठीक है ना? चाची यहाँ से कहीं नहीं जाएंगी, ठीक है ना? जा घर वापस, जो तुझे दिखाई दे सो कर ले। चाची का बेटा आएगा ना, यहाँ भेज देना, उसको भी देख लेंगे। और तू क्या कर सकती है बता, जो तुझसे बने तो कर ले। देख तो लिया ही है अभी नमूना, और थोड़ी बहुत कसर बाकी हो तो बता। अभी शेरनी सो रही है, समझी ना? अगर जगा दिया ना तो हाँ करके खा जाएगी। मेरे घर में ना तीन तीन बहुएं हैं और एक से बढ़कर एक है, एक शेर तो दूसरी सवा शेर, समझ गई? तू किस खेत की मूली है? कुछ नहीं है मेरी बहुओं के आगे, नथिंग है नथिंग, जीरो बटा जीरो, समझी ना? जानती है मेरी समता बहू को? दो सेकंड नहीं लगेंगे, फाड़ फूड़ के चित कर देगी। अरे हम तो उसको इतना बुरा भला कहते हैं कि मेरी बहू इतनी खराब इतनी खराब है। अरे इतनी भी खराब नहीं है जितनी तू है। अरे जो अपने सास ससुर की सेवा ना कर सके तो क्या कर सकता है? तू अपनी सास की ही दौलत पे ऐश कर रही है बैठ के, नौटंकी बाज औरत। ज़्यादा वो किया ना तो सब चीज़ में ताला लगवा देंगे, और तू अपने पति को लेकर बाहर निकल जाना और रहना आराम से। देखती हूँ कितना कमा के खिला सकता है। अरे एक कप चाय नहीं दे सकती हो तो क्या कर सकती हो? मक्कार, तेरी भाभी भी मायके में यही करती है क्या तेरे माँ के साथ? बोल, जो मुँह बाए खड़ी है, तेरी माँ के साथ यही हो तो कैसा लगेगा? चली जा यहाँ से, हमारा मुंह मत खुलवा। इतनी तेज़ी से गुस्सा आ रहा है, नहीं हम उठे ना तो फिर दोनों गाल लाल कर देंगे। जमी आसमां एक नज़र आएगा तुझे। हरामखोर कहीं की, चट।
देख बुढ़िया, अभी तो मैं जा रही हूँ, ठीक है ना? और याद रखना, जितनी तूने मेरी बेइज्जती करवाई है ना यहाँ पे, चुन चुन कर एक एक चीज का बदला लूंगी, याद दिला दिला के, ठीक है ना? जो बहुत मटक के बैठी है महारानी बन के ना, देख फिर मैं क्या हसरत करती हूँ तेरा।
अरे चली जा यहाँ से, ज़्यादा हसरत हसरत मत कर, ठीक है ना? नहीं तेरा हसरत मैं ही बना दूंगी। अभी तो दीदी ने एक दिया था, ऐसा ठूसा दूंगी ना कि सीधे घर में ही गिरेगी अपने, कहीं रुकेगी भी नहीं रास्ते में। चल।